नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप सब स्वागत है आप सभी का अच्छी टिप्स यूट्यूब चैनल में आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा लड्डू गोपाल को घर में रखने के नियम और फायदे दोस्तों आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी प्राप्थ हो सके तो चलिए शुरू करते हैं वर्तमान समय में लड्डू गोपाल को घर में रखने का प्रचलन बहुत बढ़ रहा है ऐसे में कोई उन्हें अपना बेटा, कोई सखा तो कोई पूजा के लिए उन्हें घर में लेकर आता है घर लाने के बाद उन्हें केवल मंदिर में ही नहीं रखा जाता है, बलकि उन्हें अपने घर का सदस्य मानकर बिलकुल वैसे ही रखा जाना चाहिए जैसे कि वो लोग खुद रहते हैं. उन्हें भी उतना ही प्यार व आदर देना चाहिए जितना घर के अन्य सदस्यों को मिलता है इसके अलावा कई लोग तो कहीं पर जब आते जाते भी है तो भी वो अपने साथ लड़ू गोपाल जी को लेकर जाते हैं ध्यान रहे जिस तरह आप अपने बच्चों का जन्मदिन मनाते हैं उसी तरह जन्माश्टमी के अलावा लड़ू गोपाल के घर में आने की तारीख के अनुसार भी लड़ू गोपाल का जन्मदिन मनाना चाहिए तो चलिए जानते हैं कि लड्डू गोपाल को घर में लाने के क्या फाइदे होते हैं, साथ ही उन्हें रखने के क्या नियम है इस दिन लड्डू गोपाल को लाए घर लड़ू गोपाल को घर में लाने के लिए वैसे तो कोई शुभ मुहूत नहीं होता है, लेकिन अधिकतर लोग जनमाश्टमी के दिन इन्हें अपने घर में लाते हैं इसके साथ ही ऐसा नहीं है कि इस दिन के अलावा आप लड्डू गोपाल को आप घर में नहीं ला सकते हैं बलकि आपका जिस दिन मन करें उसी दिन आप लड्डू गोपाल को घर में ला सकते हैं लेकिन ध्यान रखें की जब भी आप लड़ू गोपाल को घर में लाएं तो पूरी प्रान प्रतिष्ठा के साथ उनकी स्थापना करें लड़ू गोपाल को इस रूप में लाएं घर लड़ू गोपाल को घर में बाल स्वरुप में लाया जाता है और घर में लाने के बाद बिलकुल बच्चे की तरह उनकी सेवा की जाती है इसके अलावा बाल रूप में भी लड़ू गोपाल की प्रतिमा के साइज होते हैं, आप जो साइज भी लाना चाहते हैं, वो साइज घर में ला सकते हैं लड़ू गोपाल को रखने के ये है नियम? आप घर में जब लड़ू गोपाल को लाते हैं तो इन्हें रखने के वैसे तो कोई कठोर नियम नहीं है लेकिन कुछ बातों का ध्यान रखना जरूर आवश्चक है जिससे इनके प्रती आपके आदरभाव और प्यार में कोई कमी नहीं हो तो चले अब वे नियम जानते हैं जिनका ध्यान रखना आवश्चक है नियमित रूप से आप जिस तरह अपने बच्चों को नहलाते हैं उसी प्रकार लड्डू गोपाल को भी आपको रोज स्नान करवाना चाहिए इन्हें दूध, दही, शहद, गंगाजल, चीनी, आदी से स्नान करवा सकते हैं इसके साथ नहलाने के बाद लड्डू गोपाल को अच्छे से साफ करके साफ सुथरे वस्तर पहनाएं और श्रिंगार करें ध्यान रहे श्रिंगार करने के बाद इनकी पूजा अर्चना करें इसके साथ ही घर में जो भी सात्विक खाना बनता है, उनका सबसे पहले भोग लड़ू गोपाल को ही लगाएं, हमेशा एक पानी का गिलास इनके पास रखें, साथ ही कानहा के खाने में तुलसी का पत्ता जरूर रखें घर में कोई भी खाने की चीज आएं, तो सबसे पहले लड़ू गोपाल को ही भोग लगाएं, इसका कारण यह है कि लड़ू गोपाल आपके घर के सदस्य होते हैं, साथ ही यह भी ध्यान रखें कि उस चीज में प्याज लहसुन आदी नहीं हो इसके पश्चात रात के समय कानहा को सुलाएं और सुभा फिर से वही प्रक्रिया करें कुछ लोग घर के मंदिर में रखने के लिए कानहा की प्रतिमाल आते हैं, वो चाहे तो वे भी इन नियमों का पालन कर सकते हैं, नहीं तो सिर्फ पूजा और भोग लगा कर ही इन्हें मान सकते हैं यदि आप कानहा को अपना बेटा बना कर लाए हैं या उनकी सेवन उठा कर लेकर आए हैं, तो आप लड़ू गोपाल को कभी भी घर में अकेला छोड़ कर नहीं जाएं, क्योंकि यह उनका बाल स्वरुप होता है, और आपको यह पता होगा कि छोटे बच्चे को घर में अ पूजा करें, लड़ू गोपाल को कभी भी जूठे हाथों से नहीं चुएं और नहीं किसी को छूने दें, कारण यह है कि ऐसा करना अच्छा नहीं माना जाता है, ध्यान रहे कि पूजा के बाद माफी जरूर मांगे, क्योंकि यदि कोई गलती हो भी गई होगी तो कानहा उसे माफ कर दें, घर में लड़ू गोपाल के फायदे, घर में लड़ू गोपाल को रखने के बहुत से फायदे हैं, लड़ू गोपाल आपके घर, परिवार, व्यापार आदी को सफल बनाए रखने में मदद करते हैं, तो चलिए अब जानते हैं कि घर में लड़ू गोप परिशानियों को दूर करने में मिलती हैं मदद। लड्डू गोपाल के सामने जाहिर करते हैं, तो वह आपके मन की सभी इच्छाओं को पूरा करने में आपकी मदद करते हैं। जल में प्रवाहित कर देना चाहिए। इसका कारण ये है कि खंडित मूर्तियों को घर में रखना शुभ नहीं माना जाता है। प्रवाहित करने के बाद आप चाहे तो दोबारा से घर में कानहा को बाल स्वरुप में ला सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही अगर आपको जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को छोटा सा लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन जरूर दबा लें। धन्यवाद।